नमो सिधान, नमो आयरियान, नमो वज्जायान, नमो लोय सवसापून. नमो सिधान, नमो आयरियान, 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 नमो अपहृत सैयम से उपेक्षा सैयम को प्राप्त कर लेता हैं और उपेक्षा सैयम से सिद्धत्व हो। सिद्धत्व तो उपेक्षा सहियम से होता है पर उपेक्षा सहियम में जाने वाले सभी सिद्ध नहीं होते है वहाँ वैकल पिक है अगर पूरी सामगरी होगी द्रव्याद, इस्वाद, इसमपत्ता, वात्मनोग, प्यात्मता मता द्रव्यक्षे, तरकाल, भाव, चारों अगर सुप व्यवस्थत हो जाता है तब सिद्धत्व की प्राप्ति होती है प्राप्ति होती है भाव शुद्धी, काय शुद्धी, विने शुद्धी, इर्यापत शुद्धी और विक्षा शुद्धी की उप्राणत अब चटी शुद्धी का नाम है प्रतिष्ठापन शुद्धी प्रतिष्ठापन शुद्धी पर सैयत प्रतिष्ठापन शुद्धी में तत्पर्जो सैयत होते है ना खरूम, ना सिका का मल, मुख से निकलने वाला, कंठादिक से निकलने वाला जो कफ है और अन्य भी मल, मूत, रादी और यहां तक कि जब अपनी आयूपूर्ण हो रही है और अपना शरीर छूटने वाला है तो इस शरीर को भी ऐसे स्थान पर, ऐसे समय पर छोड़ते हैं कि जहां जीवों को बाधा न पहुंचे एक भ्यातव वितत्थ हैं कि शास्त्रों में यही मुनिराज, अत्वारिका, खुल्लकादी, शरीर विसर्जित करते हैं तो उनको उस स्थान पर छोड़ दिया जाता है संग के द्वारा उनको बहाँ छोड़ दिया जाता है और छोड़ने की पूरी एक प्रक्रिया होती है उस प्रक्रिया से उनको छोड़ दिया जाता है पर उनका अंतिम संसकार नहीं किया जाता है शास्त्रों में भगवती आरादना में मरण कंडिका में ऐसा विबरन है और फिर जिसे सुकुमाल स्वामी थे उस मशान में शवासन में कायोत सर्ग कर रहे थे और उन पर तीन दिन उपसर्ग हो गया शरीर छूट गया तो उस समय सौधर मिंदर ने आकर कि वहाँ पर वो सब संसकार विधी की थी तो अन्य कोई अगर संसकार विधी कर लेता है तो उसमें कोई ऐसा विरोध नहीं है लेकिन संग के द्वारा संसकार विधी नहीं उती है ऐसा नहीं है जैसे तीर्थंकर है तीर्थंकर का जब शरीर शूट जाता है तो प्रतिष्टा श शरीर का पूर के समान उड़ जाता है। हरिवंश पुराण में बलते हैं कि सारा शरीर विद्युत के समान विलीन हो जाता है। तो फिर वहाँ पर एक कृत्रम आकरती बना करके उसका अंतिम संस्कार किया जाता है। और मूल संग के गरंथों में चाए महापुराण हो चाए आचारे पूजबाद स्वामी कृत निर्वान भक्ती हो वहाँ पर ऐसा उल्लेक है कि भगवान का शरीर नष्ट नहीं होता। क्योंकि शला का पुरुष्यों के शरीर के विशय में ऐसी अनुश्रुती है और ऐसा विबरण भी है कि छे महाँ तक उसमें विकार नहीं उत्पन होता है। आपने संभवत पढ़ाओ अगनींद्राज्जिन देवहं मुकुतानल सुर्विगोशीर्शेहं अभ्यर्च गणधरान पी गताश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् अगनींद्राज्जिन अगनीकुमार जो इंद्र होते हैं वो मुकुतानल उनके मुकुत से उत्पन हुई अगनी द्वारा और सुर्विगोशीर्शेह अभ्यर्च वो एक अर्चना है। निर्वान कल्यानक की पूजा है भगवान की शरीर का संसकार करना और उस पूजा का अधिकार अगनीकुमार इंद्र को है। और वाकि सारे देव जो होते हैं सुरवी, गोशेशे, अलग-अलग सुगंधित पदार्थों के माद्यम से अर्चना करते हैं। और गंधरान भी अभ्धर्च, गंधरों की भी अभ्धर्च ना करते हैं और फिर गतादिवं खम चवन भवने। जो देव लोग की देव थे वहां चले जाते हैं खम याने जो जोतर लोग की देव थे वहां चले जाते हैं वन जो ग्यंतर थे वह अपने स्थानों पर चले जाते हैं और भवने याने भवनवासी जो भवनों में चले जाते हैं तो यह चतुर निकाय देवों की द्वारा नि लूपबर माले हाँ अच्छ उसके पहले हैं ठीक है अगर मुकोटानल कहा लिखा एक मिनिट दोनों श्लोक पढ़िएगा परिनिर्वृत्तम जिनेंद्रम जिनेंद्रम परिनिर्वित्रम जिनेंद्र भगवान परिनिर्वान को प्राप्थ हो गया है ऐसा जान करके फिर विभुधा विभुधा याने देवगण यथाशु चागम्या नियम तह शीगरता पूर्वत आ करके क्या क्या करते हैं देवतरु रक्त चंदन देवतरु का अर्थ होता है सुरतरु याने कल्प व्रुक्षों के जो लाल चंदन द्रभ होते हैं काला गरु काला गरु भी एक धूप में सम्मिलित पदार्थ होता है सुरभी गोशेर्शे ही और सुरभित जो गोशीर शंदन है इन सब के माध्यम से फिर दूसरा का बया जाएगा अगनी इंद्राद जिन देहम और अगनी कुमार इंद्र के माध्यम से उससे मुकुटानल गूर्भी धूप वर माले जिन देहम अभ्यर चेंद जिन देहम जिनेंद्र के देह की अभ्यर्चना करके वो कृत्रम देह नहीं है वो जिनेंद्र की देह है उसको अभ्यर्चित करके और गंधराना पर अभ्यर्चना करके गता दिवं खम चवबन भवनी चारो निकाई की देव अपने अपने ठिकानों पर चले जाते है तो ये भी नमो सिद्धानम में सिद्धपद प्राप्त करने वाले जो जीव है उनकी अंतिम जो निर्वान कल्याणक की जो विधी होती है उसका विप्रणता तो ये एक जानने योग्य चर्चा थी कि भगवान का शरीर यथावत रह जाता है और फिर उसकी अर्चना करते हैं और उसको अगनी कुमार देव अपने मुकुट से निकलने वाले अगनी से संसकारित करते हैं तो अब एक प्रशन था था न कि उनक्षेत्रों का क्या महत्व हैं तो वहाँ पर भगवान की राक है भगवान की शरीर की राक है वहाँ पर ये महत्व उसक्षेत्र का याने उनकी देह के परमाणों आज भी वहाँ पर विद्यमाई उसी के प्रतीक में हवन में भी तिर्थंकर कुंड गंधर कुंड कीवली वो तीन कुंडों का बरणे नल लगाते हैं उत्तर पुराण और महापुराण में बरणे नहीं से तिर्थंकर, सामानने केवली और गंधर कुंड ऐसे तीन कुंड होता है यह सारी विधियां हवन विधियां जो है यह आगम सम्मत है कुछ विद्वानों का ऐसा लगता है कि वैदिक परमपरा से जैनों ने जैन आचायरियों ने इस पंचम काल में उसको जैन विधि में रूपांतरित करके आगम में समाविष्ट कर लिए ऐसा कुछ विद्वानों का जो इतने अधिक विश्वस्त थे अपने ज्यान के प्रती कि उनको आचायरियों के विशय में भी अनुमान लगाने की पूर्ण स्वतंतरता थी ऐसे विद्वान भी हुए तो वो ऐसी माननेता रखते हैं जैनेव जो ये ब्रह्मणों से जैनों को अपनाना पड़ा क्योंकि उस समय ब्रह्मणों का बड़ा जोर था तो जैनाचायरियों को समझोता करना पड़ा वे जैनाचारिय जो राजदर्बार में जाकर चुनौति पूर्वक शास्त्रार्थ करने में सक्षम थे और जैन धर्म का डंका बजा करके आते थे उनको वहां समझोता करना पड़ा और ब्राह्मन विधियों का जैनी करन करना पड़ा ऐसे भी विद्वान हुए और आज भी उनके अनुकरन करने वाले पिछी धारी जिन मुद्रा के धारक बैठे हुए हैं जो उन विद्वानों को आचारियों से ज़्यादा बड़ा मानते हैं जो आचारियों को अमानने करने वाले विद्वान हैं उन विद्वानों को आचारियों से अधिक महत्तो देने वाले आज भी लोग हैं और वो भी यही कहते हैं उतारो जनेव यह क्या पुराना प्रभू लगा के रखा है पुरा जनेव उतवरा देते हैं और भी पता नहीं क्या क्या होता है कोई बात नहीं अपने चर्शा दूसरी थे तो निर्वान कल्लानक में भगवान के शरीर को अगनी कुमार देव अपने मुकुट के अगनी से संसकारित करता है अगनी संसकार देता है तो ये बात भी उसमें सम्मिलित है पर संग की ओर से अंतिम संसकार नहीं होता है शपक के या शपिका के शरीर का अंतिम संसकार नहीं होते है निश्यदिका पर जाते हैं उसका तो उलेख है और वहाँ जाकर भक्तियां करते है उसका भी आगम में निर्देश है तो उसमें जो करने वाले हैं, अबने जो करने वाले हैं, जो आठाके ले जाते हैं, जरु आचारे का निर्डा होगा है, जैसा संग के आचावी कहेंगे, ऐसा निर्डा हो जाएक। बक्ति तो करेंगे करेंगे वो विसरजन स्थान भी निशद्यका निशीधिका के रूप में प्रसिद्ध है और उसकी वंदना न करने पर प्रैश्चित का प्रावधान है आगम में और वहाँ पर सत्ताई शासोच्वास के बंदे पच्चीश शासोच्वास का कायोत सर्ग बताया गया है निशद्यका की बंदना कारण्या में एक अलग से स्थान बना हुआ है रोड के पास में यहां बहुत सारे ऐसे सरलेक न अंतिम संसकार हो हैं जिनकर कई स्थान उपर होती है और वो की करूणी मात्र नहीं है वहाँ जाकर के अपने को स्मरण करना है कि मेरे शरीर का अंतिम स्थान यह ऐसे ही होगा तो इन्होंने जो काम किया है वैसा पुरशार्ट मुझे भी करना है यह भी प्रतिष्टापना समिती के अंतरगती आता है जिससे नाखुन बढ़ गए है तो मुलाचार गरंथ की टीका में लिखा है कि साधू नकर रदन अपने पास रख सकते है गर्शन से भी नाखुन गिस जाते है कुछ साधू ऐसे करके उसको अलग भी कर लेते है पर उसमें नकर रदन का उलेक है मुलाचार गरंथ की टीका में नकर रदन का अर्द अधूतर नक को दोसो इसमें लिखा स्प्लिटिंग ग्णॉइंग क्रैश्ट ग्रैश्टिंग मतलब उसको वहां से अलग करने का यह वह है वह पक्रम अब कई लोग बुलते हैं कि पक्षी खाते हैं तो मर जाते हैं और कोई कहते हैं कि चीटियां उठा कर ले जाती हैं तो चीटियां उठा कर ले जाती हैं तो देखा हमें लेकिन पक्षी जो होते हैं वह अंजान वस्तु को खाते नहीं हैं जितना हमने अभी तक देखा है जीवन कि वो आप देखिएगा कि बुजु चीटिया के लिए दाने डाले जाते हैं उसमें कभी-कभी कंकड भी रहते हैं कभी कभी सफेध रंके भी कंकड होता हैं लेकिन चिडिया कभी उस कंकड को निखाती हैं वो हमेशा दाने को ही खाती है है कि ये बात थोड़ी गले नहीं उतर रही है अभी फिलाल कि चिडिया और नाखन को खाजाएगी मनुश्य के समझ से बाहर है वो तो सब ठीक है हम आपको दूसरी वाली गाथा भी बता देंगे केशों का विसर्जन कहां किया जाता है स्वादू को स्वैम करना होता है देखो तीर्थंकर के बाल उसमें डालता है क्शीर सागर के जल में वो तीर्थंकर है लेकिन आज के सादू के केश कहां डाले जाता है वो भी अपने देख लेते हैं मुलाचार ग्रंद के मुशार दोसो मुलाचार ग्रंद के मुलाचा जाढ़ जाड है गामे नेरे रन्ने थूलम सच्चित बहुस पड़िवक्षम त्विहेण वज्जिदव्रुम अधिन्न गहनं चतन निच्चं। ग्राम नगर अरण्यार्थाद बन इन स्थानों पर जोवी स्थूल वस्तु हो, सच्चित वस्तु हो, अधिक हो और सपड़िवक्षम सुक्ष्म वस्तु हो, अचित वस्तु हो, अल्प वस्तु हो, उनको बिना दिये हुए ग्रहन करना चोरी है, और ग्रहन करने का त्याग करना अच्चा उर्य है, तो उसका सर्वता ही मन वचन कायब पूर्वक त्याग करना चाहिए, बिना दियोई वस्तु का, फिर बाड से वेश्टित को ग्राम कहते हैं, चार गोपुर याने द्वारों वाले परकोटे से सहित को नगर कहते हैं, बड़े वन को अरण्य कहते हैं, यह उपलक्ष्रमात्र ह इससे ग्राम, नगर, पत्तन, अरण्य, मार्ग, खलिहान, मटम, खेट, करवट, समवाहन, दुरूनमुक, सागर, द्वीब, परवत, नदी, आदी, अन्य भी कोई स्थान हैं, उन सब को ग्राण्य कह लिए जागा हैं, अब वहाँ पर रखी हुई, पड़ी हुई, वस्तु कांस पात्र आदी, वस्त्राभरन आदी हुँ, या पुस्तक, कपलिकार था कमंडल, नख कतरनी, अथ्वा पिच्छी का, इन में से कोई भी वस्तु उन स्थानों पर नश्ट हुई, किसी की खो गई हो, कोई भूल गया हुँ, या किसी की गिर गई हो, या किसी ने रख दी ह या किसी ने संग्रहीत की हो, उन पदार्थों को मन वचन काय, कृत कारत अनमूदना से, बिना दी हुई वस्तु को ग्रहन करना चोरी है, उसका सर्वता त्याग करना चाहिए, अन्न भी जो वस्तु इसी प्रकार की धन आदी, जो विरोध का कारण, उसकी भी इच्छा नही करनी चाहिए, बने दो प्रकार की वस्तु इसकते, कुछ ऐसी वस्तु हैं जो विरोध का कारण नहीं हो, उन सभी को छोड़ देना चाहिए, तात पर यह है कि किसी भी स्तान पर कोई भी वस्तु कैसी भी क्यों नहीं, यदि वह उसके स्वामी के द्वारा दी गई नहीं है, तो उसको लेना चोरी है, उस चोरी का त्याग करना अचावरिय महावरत है, यह बात हुए, तो इसमें कौन से कौन से वस्तु हैं? अनेक बस्तु हैं दी हुए इसमें तक, इनको एक अलग समस्त पद बना करके, अलग से दिया हुए, बाकी बस्तु हैं अलग से दिया हुए, स्वारनाद एक अलग दिया हुए, धन धान में अलग दिया हुए, दो पाए, चौपाए अलग दिया हुए है, पर इससे यह का प यही तो हम इसी पर आ रहे थे कांसे के बरतन आधी फिर वस्त्र आभरण आधी आभरण कार्थ आभूशन होता है फिर अंत में लिखा है कि पुस्तक कप लिकाया ने कमंडलू और नखरदन कार्थ होता है नख काटने का ओजार और पिच्छी का आधिक ये भी अगर कहीं रख हो और अपने को पताना हो तो बिना पूछे इनको भी नहीं लेना है ऐसा पुस्तक को अपने पास रखते हैं कमंडल को रखते हैं पिच्छी का को रखते है तो इसी प्रकार नक रदन को भी रख सकते इसलिए उस एक समस्त पद्व में उसका समावेश किया गया है यहां किसी और के द्वारा रखी हुई या फिर भूली हुई वस्तु की बात है चार बाते बताई ना यह लिखा नश्टम नश्टम का अर्थ हो गई विस्मृतम याने भूली हुई पतितम याने गिर गई सापितम याने रखी हुई कोई कई कई लोग रखके चले जाता है जैसे यहां पर आम गिरे थे तो फिर उसको ऐसे खिड़की पर जमा दिया था पर वहां से कोई उठा कर भी लग गया थे आम गिरे हुए थे तो साथ आम थे तो ऐसे उठा करके खिड़की पर रख दिया हमने रखे थे हमने सुचा कि भी रख देते हैं वो नीचे पड़े पड़े उसमें जीव जनतु हो जाएंगे तो फिर उसको उपर रख दिया फिर बाकी लोग पूछताच करके कहीं कुछ उसका उपयोग करना हो वो जाने पर वहां रख दिया थे तो रखी हुई बस तो भी स्थापितम पर संग्रिहित पर संग्रिहितम दूसरे की द्वारा इकटा की हुई बस तो रखना अलग है और इकटा करना अलग है बच्चे लोग पहले के जमाने में सीप अगर इकटा कर लेते हैं रेत में खेलते समय और उनको एकटा करके चले जाते हैं तो ऐसी वस्तु को भी मन वचन कायस है कृत कारित अनमूदना से अगर बिना दीवी वस्तु है तो उसको नहीं लेना उसका त्याग रखा यह प्रवचन सार गरंत की टीका में भी आचेर जैसेन स्वामी ने पिछी कमंडल और शास्तर आदी लिखा है तो इसका आर्थ यह हुआ कि जो लोग कहते हैं कि पिछी कमंडल और शास्तर के अतरिक्त अगर सादू कोई भी चीज रखते हैं तो वो सादू सादू नहीं है तो समस्या यह है कि आज लोग वकील बनने से पहले जज बन गए हैं और एलल भी पढ़े नहीं है और बड़ी बड़ी वो दे रहे हैं मतले बड़ी बड़ी फैसले दे रहे हैं साध्यों के बादे अब इसका अर्थ यह नहीं कि हम अतिरेक का समर्थन कर रहे हैं अतिरेक भी उचित नहीं है और इधर भी खीचा तानी नहीं करना उधर भी नहीं करना है दोनों बाते अब आप यह देखिएगा कि इशलोंच के बालों का क्या करना है यह प्रतिश्टापना शुद्धे के अंदर बरनना रहा है इस लोग बोलते हैं कि उस नाखन परिसर में नहीं शोड़ना इससे वह शल्ले हो जाती है अश्वी हो सकते हैं शकून का भी शकून शास्तर का भी अपना एक अलगभू है इसे केश भी अपयोगे स्थान में घरवा देना चाहिए जूल विसलियन के विदियों तो शेलोंच को अपन सादू लोग तो क्या प्रायकर धरम शाला त्यागी भावान में इससे छेत्रों में रुखते हैं तो छेत्रों में शेलों जाएगी सादू की बाल में रहते हैं अच्छा नाखों महीरा तो इसको दूर के अगर दो है को है कुछ लोग शद्दा से दरों में ले जाते हैं भाई खर उसका अपन नहीं समर्थन कर सकते हैं नहीं अनुमूद ना कर सकते हैं इसको फिर हम निकाल के देते हैं अबे तो फिलाल वहाँ पर यही लिखा हुआ है कि उसको केश को अपने केश जो उखाड़े हैं उसको स्वयम सादू किसी प्रासुक स्थान पर विसर्जित करें नहीं मिट्टी खोदने की गड़े खोदने की आउशटा है, सादू खोद भी नहीं सकते गड़े, पर नहीं पानी में विसरजित करने की बात है, उसको प्रासुप भूमी प्रदेश पर पिच्छी से मारजन करके वहां पर उसको विसरजित करें अपने केश को, ऐसा स्पश लिखाए यह सदू के शक्यान श्राइब कर सकते हैं कहीं नहीं है कहीं नहीं है कहीं नहीं है कहां को अच्छा पर मुल्हचार में तो इसका प्रकरण नहीं है अच्छार परिवतन करें हैं अब ही तक गर्दा करवार के इसमें नहीं नहीं दो इस प्रकार से कर सकते हैं तो नख रोम सिंघान अभी देखें यह सईयत कर रहे हैं यह जिनके पैर की एडियों की हट्टियां बढ़ जाती और उनको बहुत दर्द होता है तो उसमें सर्सों की तेल पर वो सेंदा नमक का जो बड़ा वो रहता ना एक खंड उसको ऐसे रगडवाते हैं तो वो हट्टी गल जाती अंदर और फिर उसका दर्द खतम जाता है वो पर साइज हो जाती उसके सही कई दनों तक उसको रखरवाते हैं मुस्लिल लोग जो अंदर कब्लों में आज़ते हैं तो नमक ही डालता है न हमद्व आनको नमक दो प्रकार क्या था ने सम्दों बाता एक अर फिर विद्यत देशकाला समय और स्थान देख करके शोधन करके और जन्तू पुरोध मंतरीन प्राइत के प्राणियों को कोई बाधा न पहुँचे इस तरह से प्राइत न करते हैं तो यह प्रतिश्ठापना शुद्धी भी आवश्यक है मान लोग कोई इस आदू ऐसे केश्णोंच किया उन्होंने उस दिन और उसको प्रासुक्सान पर विसर्जित करके फिर ध्यान में वैट गया और सिद्धत्व को प्राप्त होएं सन्यम सिद्धि प्रतिश्ठापना श शेयनासन शुद्धि पर रहे हैं अब इसके उपरांद जो है सात्वी शुद्धी है शेयनासन शुद्धी है ये शैयन का अरत होता है सोने का स्थान और आसन का अरत बैठने का स्थान क्षुद्र चौर पानाख्य शौंड शकुनिकादि पाप जन वासा वर्जा शयन और आसन शुद्धी में तत्पर सहियत हूँ जो क्षुद्र जन है अलकी प्रवृत्ति वाले लोग है चोर लोग है और शरावी लोग है शाकुनिक लोग है शिकारी अगरे पक्षी पकड़ने वाले लोग और आदी शब्द से इस तरह के और भी लोग होते है जो क्रूर प्रवृत्ति वाले होते है ऐसे पापी जनों के निवास पर साधुओं को शयन और आसन नहीं करना चाहिए उनके स्थान छोड़ देने चाहिए और कौन से स्थान छोड़ने चाहिए अब क्योंकि उनको द्वेश जल्दी भणक जाता है वो कोई भी उपसर कर देता है और राग के स्थान छोड़ने के लिए कहा है श्रिंगार, विकार, भूशन, उज्ज्वल, वेश, वेश्या, क्रीडाभी, राम, वेश्या, क्रीडाभी, राम, गीत, नृत्य, वादित, त्रा, कुल, शाला, दैश्य, परिहर्तव्या वेश्याओं की जो चित्र शालाएं होती है जहांपर पूरा रागरंग का वातवरण होता है जहांपर वो श्रिंगारित होकर के आती है विकार पूरन प्रवृत्यां करती है आभूशनों से युक्त होती है और उज्ज्वल वेश को धारन करती है और क्रीडाएं करती है सुन्दर, गीत, नृत्य और बाजे वहाँ पर बचते रहते है इन सब वातवरणों से व्याप्त स्थानों का परिहर्तव्या साधूं को परिहार करना चीए शैनासन शुद्धी में तक पर साधूं को सहियम की रक्षा के लिए ऐसे स्थानों का त्याग करना चीए फिर अपवाद रूप में ऐसे उधारन आते हैं कि ऐसे स्थान पर साधूं पर उपसर्ग होने पर भी वो साधूं उपसर्गों को जीत लेते है पंचमकाल की एक कथा आती है योग शास्तर में कि भद्रवाओ स्वामी के एक शिश्य थे उन्होंने ऐसी चित्रशाला में चत्रमास करके अपने मन को निर्विकार रखा थे वो कता सुनी हो अपने शायव स्थूली भद्र नाम था उनका बहुत पसिद नाम थे और वहाँ पर उनको जो कोशा नाम की जो विश्य थे उसने बहुत विचलित करना चाहा पुराना संबन था उनका क्योंकि पूरुम में वहाँ पर जाया करते थे वो दिक्षा के पहले अब वो दिक्षा के बाद इसलिए गये थे वहाँ चौमा से के लिए कि उनको अपने मन की परिक्षा करनी थे कि मैंने इतने समय साजना किये और तपस्या किये अब मेरे मन में वापस वैसा राग उत्पन होता है कि नहीं तो गये वहाँ पर उनके अंदर वैसा राग उत्पन नहीं हुआ तो उसने भी नमस्कार किया उनको तब एक सादू सिंग की गुफा के पास चौमासा करके आया थे तो गुरु जो है उनके लिए कहते हैं कि हे धीर मेरा आपको प्रतिनमोस्तु फिर एक मंडू कासन में कुवे के पाट पर चतुमास करके आया थे तो बोले हे धीर क्योंकि अगर धीरज नहीं होते तो फिर काम नहीं बन सकते हैं हे धीर आपको मेरा प्रतिनमोस्तु फिर जब ये आये स्तूली भद्रमुनी तो फिर इनसे बोलते हैं कि हे धीर वीर गंभीर आपको मेरा प्रतिनमोस्तु तो वो सिंग की गुफा वाले जो सादूत हैं उनको इरशा हो जाते हैं कंचन तजना सरल है सहज कामिनी ने है मान बड़ाई इरशा दुरलब तजनी जे है यानि स्वरण का त्याग और कामिनी के स्नेह का त्याग करना सहज है लेकिन मान बड़ाई और इरशा को छोड़ना कटेना तो उनको इरशा हो जाते हैं फिर जब दुबारा चतुर मास का समय आता है तब वो कहते हैं कि मैं वहीं चौमासा करना चाहता हूँ तो गुरु मना करते हैं कि नहीं कर पाऊगे तुमारी उतनी क्षमता नहीं है तो बुलते हैं कि अरे गुरुर मैं सिंग की गुफा के पास चतुर मास करके आ गया हूँ तो वहाँ चतुरमास करना कौन से बड़ी बात है तो गुरु कहते हैं कि वहाँ करना बड़ी बात है तुम नहीं कर पाओगे लेकिन वह आग्रह करके चले जाते हैं अपर वहाँ जब करते हैं तो विचलित हो जाते हैं और विचलित ऐसे होते हैं कि उनके अंदर बहुत सारी कामनाएं उत्पन हो जाती है तब वो कोशा वेश्या समझ जाती है कि ये तो मन से भरष्ट होई चुके हैं अब चूंकि ये साधू है इसलिए मेरा कर्तब है कि इनको तन से भरष्ट ना होने देने इनके अंदर सत्बुद्धी आजा ऐसा मैं कोई उपाय करती है तो वो कहती है कि मैं आपकी इच्छा समझ चुकी हूँ लेकिन हम तो पण्यस्त्री कहलाती है याने हम फ्री में कोई काम नहीं करती है इसलिए आप अगर मुझे पण्ये प्रदान करोगे तो फिर आपकी इच् सकता हूँ फिर भी कहो क्या चाहती है तो कहती है कि मुझे नेपाल नरेश का रतन कंबल चाहिए तो वो चौमासे में नेपाल नरेश का रतन कंबल लेने चले जाते है और नेपाल नरेश बोलने है कि अगर मुझे संदेश भीश देते तो हे गुरुवर मैं आपको किसी अब राजा को क्या पता कि इनके मन में क्या है बड़े सम्मान के साथ वहां से वो विदा होते हैं और लोट करके आते हैं योजनों चल करके और जब वहां पर आते हैं लोट करके उस स्थान पर पहुंचते हैं तो वो बगीचे में टहल रही थी और वहां की भूमी और घास वगेरे थोड़ी गीली थी वो टेल रही थी और यह यहां से आवाज लगाते हैं कि मैं आ गया आ गया तो वो बड़ी उपेक्षा द्रिष्टी से उनकी और देख करके पूछती हो कि चिल्ला क्यों रहे हैं तो बोले मैं एक कठिन कार्रे करके आया हूँ राजा समय तुम्हारे लिए रतन कंबल लेकर के आया हूँ अच्छा ऐसे बोलती है और फिर उस रतन कंबल को अपने हाथ में लेती है वो बड़े प्रेम से देते हैं उसको हाथ में लेकर के अपने पैर की धूल फेक पोच करके नाली में फेक देती है तो वो कहते हैं कि अरे यह क्या किया तुमने मुझे लगा था कि तुम इसको ओड़ोगी लेकिन तुमने तो कीचर पोच करके इसको नाली में फेक दिया कितना मुल्यवान था वह रत्नकंबल तो वो कहती है कि मैंने रत्नकंबल नाली में फेक दिया इसका तुम्हें खेद हो रहा है तुमने रत्नत्रे नाली में फेकने का उपक्रम किया उसका खेद नहीं हो रहा है बस इस एक वाक्षे को सुनकर उनका हिर्दा परिवर्तित दियाता है वो गुरू के पास लोटते है पहले उन मुनी को नमस्कार करते है जिनका चौमा सा हुआ था वहाँ पर और फिर गुरू के पास आकर के कहते है कि मुझे पुनर दिक्षा दिए मेरा आहंकार चूर चूर हो चुका है ऐसी घटना आते है फिर भद्रवाव स्वामी जो सूली भद्रम मुनी थे उनको भी बारा अंगों का अध्यान करा रहे था लेकिन दश्वे पूर्व में वो अनुत्तीलन हो जाते है आप सूचिए कि कितने व्यवधानों को पार करने के बाद वो शुद्धी प्राप्त होती है जो शुद्धी भद्रवाव स्वामी को प्राप्त थी दश्वे पूर्व में वो अभिनाक्षर रह जाते है और तब गुरु कहते हैं कि इसके आगे का अध्यान मैं नहीं करा सकता क्योंकि तुम अपात्र परमानित हुए तुमने विद्ध्याओं का प्रयोग कर लिया भावलिंगी सादू विद्ध्याओं का प्रयोग नहीं करते तुमने रूप परावर्तनी विद्ध्या का प्रयोग करके अपना शेर का रूप बना लिया इंद्र धर्णेंद्र और एहमिंद्रों द्वारा परोक्ष पूज्य और राजा महराजा चक्रवर्तियों के द्वारा पूज्य इस निर्गरंत मुद्रा को तुमने प्राप्त किया फिर भी तुमने तिरियंश की मुद्रा बनाना पसंद किया इसलिए मैं तुम्हें आगे ग्यान नहीं दे सकते छोड़ दियो आप सुचो कि स्री के राग को जीतने वाले उस विद्या के राग से पराजित होगी बहुत दुशकर है मोक्ष जाना सरल नहीं है अपन बच्चों को सिखाते हैं क्या बनना है तुम्हें भगवान बनना है एक उत्सा प्रोत्सान के हिसाब से ठीक है लेकिन उसको जीवन के किसी ऐसे मोड पर ये भी समझाना आवश्यक है कि भगवान बनना हसी खेल नहीं है संसार का सबसे कठिन काम भगवान बनना पर भगवान बना नहीं जाता है भगवान हुआ जाता है ये एक और बात क्या अभी कितनी कल्पना कर लेते लोग कि हम तीसरे वह में मोक्ष चले जाएंगे हमारी इस जनम में तो इतनी तैयारी हो जुके हम तीसरे जनम में मोक्ष चले जाएंगे अभी ज़्यादा मत सोचो अभी जितना आदेश मिल रहा है चर्णान योग में उतना ही कर लो 24 गंटे के अपने भावों को देख लो तीसरे जनम में मुख जाओगे कि हैं अपने भावों को पढ़ लो वो ही सच्छा स्वाध्या हो जाएगा कैसे कैसे विचार आते हैं दिन भर में और आगम पर अक्षर शषद्धा है कि ये भी और परिक्षा कर लेगा तो सम्यक्त की पैचान हो जाएगी अगर एक अक्षर भी चूक रहे हो तो समझ लेगा ना कि अभी सम्यक्त तो नहीं है बहुत सारी बाते हैं तो ये प्रतिष्ठापन शुद्धी है, शैनासन शुद्धी है, तो प्रतिष्ठापन शुद्धी तो हो चुकीती, ये शैनासन शुद्धी है, कि ऐसे स्थान को छोड़ देना, और कहां रहना फिर, कहां शैन करना, कहां आसन लगाना, तो अचेर कहते हैं, साधू ऐसे स्थान पर रहे हैं जो कुद्रती प्राकृतिक रूप से बने हुए जो पहाडों की गुफाएं है वुरक्षों में ऐसे खोल बन जाती है बड़ी-बड़ी जहां वो बैठ सकते हैं वहां बैठ सकते हैं कोई आपत्ती नहीं है फिर कृत्रमाश्च शुन्यागार आदे और कृत्रम स्थानों पर भी रह सकते हैं साधू जो लोग बुलते हैं कि नहीं साधूं को कृत्रम स्थानों पर नहीं वन में ही निवास करना चाहिए वो अकलंक आचायरी देव की इस पंक्ति को पढ़ ले कि साधू कृत्रम स्थानों पर भी रह सकते हैं कैसे स्थान शुन्यागार शुन्य भवन है जहां पर कोई ग्रहस्त आदिक का आवास नहीं है वहाँ साधू रह सकते हैं वस्तिका आदिम हैं और कहां रह सकते हैं मुक्त मोचित आवासा जो स्थान ग्रहस्तों ने छोड़ दिये हैं खाली पड़े हुए हैं उन स्थानों पर भी रह सकते हैं और जो स्थान मोचित है यहने सरकार की ओर से खाली कराए गए निवास हैं बाड के समय या फिर आगजनी के समय या भूकम के समय सरकार ने कह दिया कि बहुत यहां नहीं रह सकते हैं यह स्थान संकट करस्त है तो ऐसे खाली कराये गए स्थानों पर भी साधू रात में रुख सकते हैं या कभी और कुछ समय के लिए रुखना हो तो वहाँ ठैर सकता है चोरी का दूश नहीं लगेगा तो यह शैनासन शुद्धी है और कैसे हैं अनात्मो उद्देश निरवर्तिता अपना उद्देश करके जो बनाये गए नहीं है उन स्थानों पर भी साधू रह सकते हैं निरारंबाहा जहां पर अपने निमित से कोई आरम सारम न हुआ हूँ वहां रह सकते हैं एक पहितरास्रव नाम के मुनीराज थे जो अचेर शांतिसागर महराज जी की सल्लेकना के समय उपस्तित्यमा कुंथल गिरिम तो वो जब शिकरजी की बंदना के लिए गया है तो जहां उनको पाटे मिलते थे वहां तो वो पाटे पर सोते थे और जहां श्रावक लोग पाटे अलग से उनके लिए लेकर के आते थे तो जमीन पर सो जाते थे तो एक पंडित जगन मुला जी ने उनसे पूछा कि महाराज ऐसा क्यों तो बोले ऐसे ही तो है शास्त्र में मैं क्या करूँ एकदम सरद सीधे सादे और अपनी उसमें मगने रहने वाले सादे कई ऐसे सादू हुए हैं जिनके नाम नहीं है पर काम के वो बड़े थे और वाइसे वर्सा याने इससे विपरिद भी है कई सादू इतने ही रखते हैं एक अंतिम शुद्धी बच गई है वचिन शुद्धी बहुत बड़ी शुद्धी है जैनम जै तुशासें